ताजा तरीन खबरों को जानने के लिए अभी टाइप करें A1 News TV नीचे दिये गए सब्सक्राइब बटन को दबाए और नोटिफिकेशन के लिए दिये गए बैल आइकन पर क्लिक करें हमारे वीडियोज को लाइक, शेर और कमेंट करें नमस्का, स्वागत है आपका A1 News TV में मैं हूँ आपके साथ साक्षी वर्मा दोस्तों कई बार हमारे घर में रात के बचे हुए चावल बच जाते हैं और हम उन्हें बेकार या बादी यानि एसिडिटी करने वाले समझ कर या तो किसी पशु पक्षी को डाल देते हैं या फिर डस्टरविन में फैक देते हैं क्योंकि बहुत ही कम लोग ये जानते हैं कि चावल खाना हमारी सेहत का नुकसान नहीं बलकि सेहत के गुडों से भरपूर भी है तो अगली बार जब आपके घर में चावल बच जाएं तो उन्हें फैकने से पहले हमारा ये वीडियो जरूर देखे रात के बचे हुए चावल को फैकने के वज़ाए आप इन्हें एक मिट्टी के बरतन में भीगो कर रात भर के लिए रख दें सुभा तक ये चावल फर्मेट हो जाएंगे अगर आपको पसंद हो तो इस बासी चावल को कच्चे प्याज के साथ सुभा ब्रेक फास्ट में खा सकते हैं और भले ही ये आपका फेवरेट ब्रेकफास्ट ना हो लेकिन बासी चावल खाने का ये तरीका आपकी सेहत के काम जरूर आएगा बासी चावल की तासी ठंडी होती है ऐसे में आगर आप इस तरीके से हफते में कुछ बार बासी चावल खाएंगे तो ये आपकी बॉड़ी टेंपरेचर को कंट्रोल में रखेगा चावल में भरपूर मात्रा में फाइबर्स मौजूद होने की वज़े से ये आपको कब्ज जैसी समस्या से भी निज़ात दिलाता है बासी चावल आपको दिन भर तरोताजा बनाए रखते हैं जिससे आप दिन भर काम करने में सुस्ती महसूस नहीं करेंगे अगर आपको अलसर की समस्या है तो हफ़ते में दो या तीन बार बासी चावल खाएं इससे जल्द ही आपकी समस्या ठीक होने लगेगी अगर आप बार बार चाए या कफी पीने के आदी हैं तो सुबह उटकर चावल खाने से आपकी इलद कुछी दिनों में कंट्रोल हो चाएगी मेरे साथ इस प्रोग्राम में सिर्फ इतना ही देखते रहिए एवन यूस टीवी नमस्कार